CCA की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
मैं पहली बार वोट दे रहा हूँ, सपा को ही दूंगा।
हम्म सपा को दे रहे हैं।
नौकरी आती हैं, भर्ती आती हैं, लेकिन रद्द हो जाती हैं।
जाति की बात पे वो वोट ले रहे हैं सर,
हम्म हम्म
हिंदू मुसलमान करो
इसी वजह से।
हम्म क्यों बेजार परेशान कर रहे हैं?
और वोट।
रात को साण को रखा वो का का करो,
हम्म गाय रख, वो तो कह रहे हैं गौ माता की हम रक्षा कर रहे हैं।
कोई रक्षा नहीं कर रहा हो। देखो कहाँ रक्षा हो रहा हो, आज ब्लेड ये लगे हैं, इसमें रक्षा हो रही है जी, इनमें कट रही है पिट रही है, कौन देख रहा है इन्हें।
हम्म हम्म
अभी जो गया इनने चंदा लिया है bjp वाली वालों ने, जिस कंपनी से, वहाँ पर भी जानवरों को काट के ही।
इलेक्ट्रल बॉन्ड्स एक जगह से मिले अभी वाली कंपनी,
हाँ।
वोट तो अब बाबा तो जब गाँव तो सब जाइए रहो, साइकिल बजा रहे हो सब गाँव जो तो।
सारा गांव साइकिल पर जा रहा है।
हाँ।
दो हज़ार से क्या हो जाए, पूरे खेत के उजाड़ देते हैं गाय बैल, तो उनसे क्या हो सकता है दो हज़ार से।
हम्म हम्म जब से योगी योगी सरकार है ये कह रही है कि कानून व्यवस्था बहुत अच्छी हो गई है, ऐसा हुआ है क्या?
ऐसे का है और कुछ ना हो जाए, खाली गैस ऐसे सिलेंडर दे दें, काऊ को मिल गए काऊ को ना मिले।
हम्म कंपनी से।
और उसके बाद में एक मुद्दा ये, इन्होंने जो वैक्सीन लगवाई थी, वैक्सीन में वो कंपनी बता रही है कि उसको हार्ट अटैक और स्ट्रोक का कारण बन रहा है।
हम्म पेंशन मिल रही है?
ना कुछ ना मिल रहो।
पेंशन भी नहीं मिल रही है।
अबे कुछ ना मिल रहो।
CCA में आपका स्वागत है अपने चुनावी सफ़र में। अब हम बदायूं लोकसभा के घेर माजरा गांव में है। ये मुख्य रूप से यादव बाहुल गांव है। इस सीट पर लगभग ये जो बदायूं सीट है काफ़ी सालों से सपा की एक सेफ सीट मानी गई थी, लेकिन पिछले चुनाव में 2019 में यहाँ कुछ फेरबदल देखने को मिला। धर्मेंद्र यादव जी जो सपा से लड़े थे वो बहुत ही नैरो मार्जिन से लगभग 18-19 हज़ार वोटों से हार गए थे चुनाव। भाजपा से संघमित्र मौर्य जी जीती थी। इस बार क्या हम इसमें कुछ बदलाव देखेंगे? इस बार यहाँ से सपा से वरिष्ठ सपा के नेता शिवपाल यादव जी के पुत्र Aditya Yadav जी लड़ रहे हैं, भाजपा से दुर्विजय शाक्य जी और बसपा से आ, मुस्लिम खान साहब लड़ रहे हैं। आइए बात करते हैं, क्या यादव समाज इस बार फिर से एक तरफा साइकिल के साथ है या कुछ बदलाव है? नौजवान भी हमारे साथ हैं यहाँ पर, गांव के कुछ बुजुर्ग भी हैं, महिलाएं भी हैं। आइए आपसे शुरू करते हैं जी, क्या नाम हुआ?
शिवम यादव नाम है मेरा।
शिवम, क्या करते हो?
मैं बीएमएस कर रहा हूँ बरेली से।
कहाँ से? बरेली तो लंबा पड़ जाता होगा अप डाउन।
हाँ, लंबा पड़ जाता है।
हाँ? कैसे जाते हो?
हम्म, ट्रेन से जाता हूँ।
तो क्या हुआ वैसे ये अप डाउन इतना क्यों करना? यहाँ पर कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन अपने मन का मिला नहीं पास में?
नहीं, अभी यहाँ पर कोई बना ही नहीं है।
अच्छा,
हाँ, आसपास में कासगंज में कॉलेज है और बरेली में कॉलेज कॉलेज है।
तो बदायूं से सबसे पास बीएमएस के लिए वही है एक।
हाँ, सबसे पास वही है। और कासगंज में एक पड़ता है कलावती।
हम्म अच्छा, तो बात नहीं बनी।
हम्म,
अच्छा, तो बताइए भाई, अब आप नौजवान हैं, वोट आने वाला है, चुनाव आने वाला है, क्या सोच रहे हैं?
मैं पहली बार वोट दे रहा हूँ, सपा को ही दूंगा।
हम्म, सपा को दे रहे हैं।
दस साल हो गए अभी तक तो नौकरी मिली नहीं है। हाँ, नौकरी आती है, भर्ती आती है, लेकिन रद्द हो जाती हैं।
अच्छा, पेपर लीक हो जाता है तो वो तो प्रशासन की गलती है, उसमें सब भाजपा की क्या गलती है?
पेपर लीक हो रहा है। हम्म। क्या गलती, अब मतलब गलती ये है उनकी, पेपर में भर्ती दी उन्होंने, लीक करवा दी, है ना, ये गलती।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
अब उनको क्या भरना ही नहीं है वो भर्ती, है ना।
हम्म नहीं, लेकिन प्रॉब्लम तो बहुत हुई, उनहत्तर हज़ार उनहत्तर हज़ार रद्द हो गई, बहुत लोग मंशा लगा कर बैठे थे कि शायद नौकरी अब फाइनली मिलेगी। अच्छा ये बताइए, आपका नाम क्या हुआ?
सचिन यादव सर।
सचिन, क्या करते हो आप?
मैं सर जी टी आई कर रहा हूँ। यस सर।
जीटीआई कर रहे हो, तो क्या उम्मीद है, आगे क्या करना चाह रहे हो?
आगे को उम्मीद क्या है सर, देखा जाएगा। अभी तो पॉलीटेक्निक ही कर रहा हूँ, उसके बाद देखा जाएगा।
पॉलिटिक्स। तो क्या इस बार आपको लग रहा है ये जो वायदे किए थे दो करोड़ नौकरियां मिलेंगी हर साल, पाँच सालों में, दस सालों में, जो मोदी जी ने वादा किया था वो कुछ पूरी हुई है वादे?
दस साल तो हो गई सर देखते देखते, अभी तो, तो कुछ हुआ नहीं है।
अरे
उसके बाद भी कुछ अभी क्या है।
उन्होंने सिर्फ धर्म का मुद्दा बना रखा है और कुछ नहीं।
उन्होंने सर कुछ नहीं किया है, एक ही बात बस।
धर्म का मुद्दा बना रखा है क्या?
हाँ, जाति पर जाति की बात पे वो वोट ले रहे हैं सर,
हम्म हम्म
हिंदू मुसलमान करो
इसी वजह से
हम्म
और वोट लो
बस।
हम्म अच्छा ये बताइए, पिछली बार ये सेफ सीट मानी जाती थी सपा की, हाँ?
हिंदुओं से, बस। हम्म।
बहुत सालों से सपा के यहाँ पहले सलीम शेरवानी जी जीतते थे, फिर <clears throat> धर्मेंद्र यादव जी भी एक बार जीते, पिछली बार हार गए धर्मेंद्र यादव यहाँ से, और एक इतनी सेफ सीट पर, उसका क्या कारण है?
उसको तो बेईमानी से जीते हैं वो।
अच्छा,
आज जैसे अखिलेश यादव आए हुए थे और शिवपाल जो उनके चाचा जी थे उनने भाषण भी दिया, उसमें ये कहा गया था कि मतलब एक राय दी गई थी, एक तोता घुस गया था कोई वहाँ पर, है ना, मतलब एक बूट पे
हाँ। हम्म हम्म
पर उन्होंने भी कहा था कि अब तोते उड़ेंगे, अब इस बार देखा जाएगा कि तोता पिछली बार घुस गया था, इस इस बार तोते उड़ेंगे, ये देखा जाएगा अब की बार में।
गड़बड़ हुई थी। हाँ
अच्छा, तो मतलब अंदरूनी आपको लग रहा है कुछ गड़बड़ें की गई थी, तो इस बार तोते संभाल लिए जाएंगे हैं?
हाँ, गड़बड़ हुई थी। अब देखते हैं।
आगे का माहौल देखा जाएगा सर।
अच्छा चलिए, आइए और भी लोगों से।
लेकिन पहली बार मैं मेरा तो पहली बार ही वोट बना है, लेकिन वोट सपा का ही दूंगा।
हाँ बोलो। सपा को ही देंगे आप दोनों का पहला वोट है,
हाँ हाँ।
जी पहला वोट
पहला वोट साइकिल पर जा रहा है। चलिए, जिंदगी की शुरुआत साइकिल से हो रही है, उम्मीद है आने वाले सालों पर गाड़ी में भी बैठेंगे। जी साहब, आपका नाम?
मेरा नाम विजेंद्र यादव है।
विजेंद्र जी, क्या करते हो?
कुछ नहीं जी, खेती बाड़ी किसानगिरी करते हैं।
खेती बाड़ी करते हैं। कुछ नहीं क्यों बोल रहे हो, बहुत मेहनत का काम होता है साहब, आप लोग अन्नदाता हैं हमारे।
क्या करो भैया, करने करने पड़ेगा कुछ, सरकार में और ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है सब।
हम्म, क्यों बेजार परेशान कर रहे हैं?
रात को सांड को रखा वो का का करो।
हम्म हम्म तो गाय रख, वो तो कह रहे हैं गौ माता की हम रक्षा कर रहे हैं।
हाँ, रात दिन सांड रखाने पड़ रहा है। कोई रक्षा नहीं कर रहा हो, देखो कहाँ रक्षा हो रहा हो।
हम्म
आज ब्लेड ये लगे हैं, इसमें रक्षा हो रही है जी, इनमें कट रही है पिट रही है, कौन देख रहा है इन्हें।
हम्म
ये जो चंदा लिया है वो भी रक्षा हो रही है, जहाँ
हाँ,
तो ये- हाँ क्या बोलो?
गाय कट रही है।
अभी जो इनने चंदा लिया है bjp वाली वालों ने जिस कंपनी से, वहाँ पर भी जानवरों को काट के ही
इलेक्ट्रल बॉन्ड्स एक जगह से मिले हैं बीफ वाली कंपनी से।
हाँ। और उसके बाद में एक मुद्दा ये, इन्होंने जो वैक्सीन लगवाई थी, वैक्सीन वो कंपनी बता रही है कि उसको हार्ट अटैक और स्ट्रोक का कारण बन रहा है।
हम्म
ये भी जिम्मेदार तो सरकार ही है ना।
हम्म। कोवैक्सीन के लिए अभी नया रिसर्च आया है बहुत। मैंने भी कोवैक्सीन लगाई है, अगर मैं इंटरव्यू लेते लेते अचानक कुछ हो गया मुझे ले जाना अस्पताल पास में कहीं। <laughs> अस्पताल ठीक है यहाँ के?
ना कोई अब ना जो सरकार में कोई बढ़िया ना, सब ऐसे ही काम है,
क्या बात।
धर्मेंद्र यादव एक बार मतलब मेडिकल कॉलेज जब बनवा के गए थे, जितना काम उनकी सरकार में हुआ उतना ही अभी उस, उसमें हो पाया है।
हाँ।
आगे कोई इनकी सरकार आई है, कुछ भी बदलाव नहीं हुआ है। जो मतलब काम चल रहा था उतना ही रुक गया है। मेडिकल कॉलेज में कोई नया काम नहीं हो पाया अभी तक।
आयुष्मान वगैरह कह रहे हैं हम सबको दे रहे हैं कि चलो प्राइवेट में ही करवा लो, आयुष्मान मिला है?
कुछ नहीं मिला ही कोई
हमारे गांव में तो अभी तक किसी को भी नहीं मिला है,
अभी तक किसी के लिए कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं
आयुष्मान मिला ही नहीं।
किसी को भी नहीं है। पूरे गांव में
मिला है सर अभी
आप यादव लोग वोट नहीं करते हो भाजपा को तो काहे देगा आपको आयुष्मान?
दूसरे गांव पूछ लीजिए आप, पास में दूसरी जातियों के गांव है, उन, उनको भी एक को भी नहीं मिला होगा।
अच्छा अच्छा चलिए ये बताइए, आप किसान हैं, ये बहुत सीरियस सवाल है क्योंकि आप लोग भी नौजवान हैं, आप किसान हैं।
हम्म।
किसानों का तो हमारे यहाँ पश्चिम उत्तर प्रदेश से लेकर यहाँ तक बहुत परेशान, हर जगह बीजार बीजार कहकर परेशान है, खुला सांड खुला खेत में घुस घुस के फसल बर्बाद कर रहा है उससे। लेकिन ये जो सम्मान, किसान सम्मान निधि जो मिल रही है किसानों को, उससे भरपाई हो पा रही है? बहुत कम है उसके मुकाबले।
उससे क्या भरपाई हो रही है, क्या हो जाएगी एक रात में सब सप्लाई है, क्या भरपाई है?
नहीं हो रही। हम्म हम्म हम्म
नहीं कहीं जाने के नहीं आने के, नहीं कहीं मेहमानी में जाने, कुछ नहीं है इसमें कि मेहमानी करेंगे गाय रखाई।
हम्म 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 हम्म।
हम्म
अच्छा एक चीज़ बताइए जी बाबूजी, आप भी किसान हैं बाबूजी?
हाँ बहुत भाई सुहा था
क्या बोले?
भैंसें जुमाते हैं,
भैंसे चराते हैं। अच्छा तो गाँव जी ग्वाला है, समझ गए आप, ग्वाला है ना गाँव जी।
ग्वाला है
तो बाबूजी कैसा रहा है पिछले दस साल, धंधा ठीक रहा है? आप ग्वाला हैं कुछ?
उगा सूखा है सब सब बढ़िया है हमारा तो।
हाँ बढ़िया है।
हाँ
तो सरकार बढ़िया रही, मोदी की सरकार बढ़िया रही?
हाँ बढ़िया ही ना बढ़िया है ना।
हाँ बढ़िया हैगा। तो वो
सब होकर मत डाले हमारे सबको बांटो।
तो वोट कहाँ दे रहे हैं?
अबे बूढ़ा ज़्यादा हमारे
अच्छा अभी आप वोट बनी आज़ाद है,
अभी देंगे
किसी को भी दे सकते हैं।
किसी को भी दे सकते हैं, मन नहीं बनाए तो इस बार साइकिल पर नहीं जाइएगा,
साइकिल बजाएँगे
साइकिल पर जाओगे? अभी तो आज़ाद थे आप।
अबे आ जाते।
अच्छा ये बताइए, आप पिछली बार यहाँ से आपकी सेफ सीट मानी जाती थी सपा की, है ना? धर्मेंद्र यादव हार गए पिछली बार। ऐसा भी हुआ है क्या कि पिछली बार जो इन्होंने पूरी राष्ट्रवाद की बात करी और ये सारी बातें करी, क्या इससे पुलवामा के बाद, क्या इससे क्या यादव समाज का भी कोई एक छोटा हिस्सा टूट के भाजपा में गया था क्या पिछली बार?
यादव कोई नहीं गया, इनकी बेईमानी की जीत भाई, बेईमानी की जीत भाई।
बेमानी की जीत नहीं, लेकिन सलीम शेरवानी जी को भी अच्छा पचास साठ हज़ार वोट मिला के वो भी थोड़ा मुस्लिम वोट काटे थे क्या?
तो कितना कट गया वोट?
हम्म नहीं, हारे भी तो अठारह हज़ार से ही थे ना।
पचास साठ हजार से क्या होता है? कि क्लियर बेईमानी भाई ना उन।
आपको बेमानी लग रही है, ठीक है।
हाँ।
चलिए और भी कुछ लोगों से पूछते हैं। बाबूजी नमस्कार, आ, क्या करते हैं बाबूजी?
तो खेती करते हैं।
खेती करते हैं। क्या नाम हुआ बाबूजी?
राजेश्वर।
राजेश्वर जी खेती करते हैं। कैसे रहे हैं दस साल किसानों के लिए इस सरकार में?
सरकार गई नहीं परेशानी रही है, गई में जान नहीं आ रही है बस, और का कोई दिक्कत ना है, बस यही यही परेशानी रही है।
हम्म। बीजार ने बहुत परेशान किया।
हाँ गई ना फसल ना ऊपर कर दे रहे हैं।
तो कितना नुकसान हुआ आपका?
अरे अब नुकसान का रखा रहे हैं, कर रहा तो का नुकसान है, कहूँ रखा रखा तो मरे जा रहे हैं ठंड में तो सारा बुढ़े सुड्ढे सब, और कुछ थोड़ी है।
हम्म। किधर वोट दे रहे हैं इस बार?
अब बोर्ड तो अब बाबा तो अब जब गाँव तो सब जाइए रहो, साइकिल बजा रहे हो सब गाँव जो तो।
सारा गांव साइकिल पर जा रहा है।
हाँ हाँ।
अच्छा, क्यों पसंद है साइकिल इतनी यहाँ?
अब का पता क्यों पसंद है,
आपको क्यों पसंद है ये तो बताएं।
पसंद है जे गैया भी जान से परेशान है, बस ज़्यादा पसंद है,
अच्छा, बहुत परेशान हो गए आप इस बार। हाँ नहीं, बहुत किसान तो बहुत परेशान हुआ है इस बार जो बीजार घूम रहे हैं।
इसी वजह से परेशान है, और कोई परेशानी थोड़ी हुआ, दिक्कत थोड़ी हुआ, और कुछ और तो सरकार बढ़िया ही है, और कोई सरकार को दुख थोड़ी परेशानी है, ये नहीं बस यही परेशानी है बस।
ठीक है, यही यही परेशानी है। तो फिर अगली बार तक मतलब अगर ये भी ठीक कर देती अगर सरकार तो फिर क्या आप फूल पर जाते?
न तो तो नहीं जाते, तो तो तो, तो, तो फूल पे ही जाते, चले जाते बुढ़े के पास।
साइकिल तब फूल पर जाते हैं। लेकिन ये एक और नौजवान आ रहे हैं, ये साइकिल पर नहीं है मोटरसाइकिल पर है।
यही समस्या है।
पूछते हैं जी साहब क्या नाम है?
सर्वेश यादव।
सर्वेश जी क्या करते हैं आप?
बस खेती करते हैं।
खेती करते हैं। बस खेती क्या होता है, बहुत बड़ा काम होता है खेती।
जी।
जी बताइए आप किसानों के लिए कैसे रहे हैं दस साल? आप भी क्या बीजारों से परेशान हैं सबकी तरह?
अब परेशान हम क्या अलग से थोड़ी हैं, सभी परेशान हैं।
हम्म
परेशान तो हैं ही सभी लोग।
हम्म नहीं, हम तो मतलब मुजफ्फरनगर से होते हुए यहाँ तक आ रहे हैं, हर जगह ये दिक्कत है। तो कि हम्म
हर जगह ही है वो तो सभी को पता है।
तो बताइए आप पर किसान हैं, किसान सम्मान निधि से खुश हैं, उससे भरपाई हो रही है?
उससे क्या हो जाएगा सर, दो हज़ार से क्या हो जाएगा, पूरे खेत के उजाड़ देते हैं गाय बैल, तो उनसे क्या हो सकता है दो हज़ार से।
हम्म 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 जी बताइए कहाँ जा रहे हैं इस बार चुनाव में फिर?
चुनाव में कहाँ अखिलेश को देंगे वोट।
अखिलेश तो यहाँ पर है नहीं, आदित्य भैया को देंगे।
आदित्य भैया है ना यहाँ पर। जी बिल्कुल देंगे।
आदित्य भैया नौजवान हैं, कुछ उम्मीद है उनसे, कुछ नया कुछ करेंगे?
बिल्कुल नया कुछ करेंगे तभी उम्मीद है, इसीलिए लग देंगे वोट।
हम्म हम्म धर्मेंद्र जी को काहे हरा दिए थे पिछली बार?
सर हमने तो नहीं हराए थे, अब आगे क्या हुआ उसका पता नहीं, हमारा वोट तो अरविंद भैया को ही गया था।
हम्म हम्म तो ये सीट वापस आ जाएगी साइकिल पे इस बार?
अब ये मैं तो नहीं कह सकता हूँ, अपना कर्म कर सकते हैं हम, आगे क्या होगा वो।
हम्म ठीक है, लेकिन साइकिल के साथ है, आपका कर्म है साइकिल।
बिल्कुल।
ठीक है, ये बताइए, आप बताइए, ये जो बार बार भाजपा कहती है चार सौ पार चार सौ पार,
चार सौ बार तो मुझे नहीं लग रहा है इस बार, नहीं।
नहीं लग रहा। कितना लग रहा है?
टू फिफ्टी आसपास, टू फिफ्टी हो सकता है।
साढ़े टू फिफ्टी। टू फिफ्टी में भी सरकार तो बना लेंगे, बीजू जनता दल वगैरह सब उन्हीं के साथ जाएगा फिर।
ना बन सकती है कुछ, मतलब उम्मीद अभी कह नहीं सकते हैं क्योंकि गठबंधन में हो रहा है।
हाँ, लेकिन क्या उम्मीद कर रहे हैं, इंडिया की भी बन सकती है, इन्हीं की बनेगी?
बन सकती है अगर फिफ्टी फिफ्टी हो गया तो उन्होंने जो नारा दिया है कि अ, क्या मतलब साउथ में साफ और नॉर्थ में हाफ।
हाँ। अच्छा ये बताइए, एक चीज़ जो बहुत बोलते हैं यहाँ पर, आप लोग नौजवान हैं, ये लोग बहुत बोलते हैं बदायूं में, क्योंकि बहुत बड़े बड़े किस्से भी हुए हैं, बहुत कुछ केस हुए थे जहाँ पर बहुत निर्ममता से कुछ दो महिलाओं को मारा भी गया था, पेड़ पर उनके शव लटके हुए मिले थे, और भी कुछ महिलाओं के साथ बड़े केस हुए। मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि <clears throat> ये बार बार नारा देते हैं कि यहाँ महिलाओं, बार बार bjp वाले कहते हैं कि महिलाओं की बहुत सुरक्षा बेहतर हुई है, महिलाओं के लिए यहाँ सुरक्षा कानून व्यवस्था बहुत बेहतर हुई है, महिलाओं की सुरक्षा बहुत बेहतर हुई है। आपको भी लगता है ऐसा कुछ?
नहीं, मुझे तो पहले जैसी अभी भी लग रही है, कुछ खास बदलाव थोड़ा बहुत तो हुआ है।
कुछ खास बदलाव नहीं दिख रहा। ठीक है, महिलाएं बात करेंगी। दादी चुनाव आ रहा है, कहाँ जाने की सोच रहे हो इस बार?
अरे सब जने दिए वोट तो हम दे दिए।
कहाँ दिए हैं सब जन?
<laughs> जब बता रहे साइकिल पे दिए तो साइकिल पे दिए।
साइकिल पे।
हाँ।
अच्छा ये बताइए, ये सरकार कैसी रही है महिलाओं के लिए? आप आप क्या कहते हैं, आप घर संभालते हैं? बड़ा गृहिणी हैं आप।
अरे सो तो ज़्यादा बा नहीं परेशानी गई नहीं की है खाली, और इतनी दिक्कत काऊ की ना भाई वैसे ना।
हम्म, और नहीं है। अच्छा, जो गैस सिलेंडर का दाम वगैरह जो बढ़ा है उसका क्या है?
सिलेंडर मिले तो सब है।
आपको मिला है सिलेंडर?
हाँ।
तो उसका जो गैस का दाम बढ़ गया है बहुत, उससे दिक्कत हो रही है आपको? नहीं हो रही?
दाम बढ़िया है सो का करे, गैस तो पर जाते हैं डरवाए देता। <laughs>
ठीक है, चलिए ठीक है, इनको दिक्कत नहीं हो रही, कह रहे बीजारों से। दादी कहाँ वोट दे रहे हैं आप?
तो है कहा जाए बात आए जो मैं बताऊँ थी सोई है बका हुआ।
अच्छा, आप भी साइकिल पर ही जा रहे हैं, ये बताइए।
हाँ हाँ।
अच्छा चलिए ये बताइए, कैसे रहे हैं इस मोदी सरकार के दस साल कैसे रहे हैं?
भाई कहाँ जाए गैया मारी मारी फिरती हैं आदमी रात दिनों गैया रखाओ तो अब फ़सल ना होने देता है और क्या दिक्कत है जा दिक्कत है।
हम्म, इस बीजार की बहुत दिक्कत है।
हाँ।
हम्म हम्म
भाव तो गैया आए रात दिन रखाओ तो हेड़ा की हेड़ा निकलती बीच ना रात वाली बेचारा दब जाता है।
हम्म हम्म।
हाँ।
अच्छा, ये सरकार कहती है कि महिलाओं के लिए बहुत सुरक्षा बढ़ गई है जब से योगी योगी सरकार है, ये कह रही है कि कानून व्यवस्था बहुत अच्छी हो गई है, ऐसा हुआ है क्या?
ऐसे का है और कुछ ना हो जाए खाली गैस ऐसे सिलेंडर दे दाएँ काऊ को मिल गए काऊ को बहु ना मिले हैं।
हम्म हम्म।
हाँ। अब दस जना के भरे गए हैं तो पाँच जना को मिली है पाँच जना को ना मिले हैं।
अच्छा, और ये जो गैस सिलेंडर का महंगा हुआ है उससे दिक्कत हो रही है?
और हमारे तो एक को ना मिलो कछु।
मिला ही नहीं है आपको?
हमारे ना मिले हैं रुपया फुपया कछु। हमारे तो अपने घर भरवाता है ना।
नहीं मिली? क्यों नहीं मिली? वो तो कह रहे हैं हम सारी औरतों को दे हैं जो गाँव।
ना सो ना जिसकी मोंदी सब मिले हैं बाई को देता हमारी एक बहू को मिलो सो बहू को ना पैसा मिले हैं।
अच्छा जी, तो दिक्कत हो गई फिर।
हाँ।
तो अभी तक चूल्हे पर ही हैं आप, पुराने मिट्टी के?
हाँ मिट्टी के चूल्हे बन चल रहे हैं।
मिट्टी के चूल्हे पर चल रहे हैं। ठीक है, तो अखिलेश भैया की सरकार आप चाह रहे हैं वापस आई, आप खुश हैं इस भाजपा सरकार से?
ले सके सब जने कह रहे हैं साइकिल पर दिया तो साइकिल ही पर देंगे।
साइकिल पर ही देंगे।
आओ।
ठीक है, ठीक।
हमारे दरवाजे पे टंकी ना लगी है।
आपके टंकी नहीं लगी इधर?
ना।
अच्छा
हाँ सिगरेट लिख रही है पाइप हमारे हैं ना पाइप ना लिख रहे।
अच्छा, ऐसा क्यों? क्या आपको पूछा नहीं प्रधान को क्यों है?
हमने कही तो, तो जाके फिर देख लेंगे।
अच्छा
हाँ और फिर आए तो वे बोले तुम्हारे पाइप ना पड़े तो हम डालें कैसे।
अच्छा, पेंशन मिल रही है?
हाँ। ना कुछ ना मिल रहा।
पेंशन भी नहीं मिल रही है?
अभी कुछ ना मिल रहा।
अच्छा, तो गांव में मिल रही है और लोगों को पेंशन मिल रही है?
हाँ मिल रही है उनमें।
मिलन माना का मिलता
हाँ
हाँ जी,
मिलन माना का मिलता है।
मिल रही है। हाँ हाँ मिल रही है दो चार जने को।
हाँ।
दो चार जन को मिल रही है, ज़्यादा को नहीं मिल रही है।
हाँ। ज़्यादा उनकी तो ना मालूम इतनी हम जाते ना कहूँ।
ठीक है, ठीक है।
काऊ के खेत के आओ तो काऊ काऊ के आओ तो हियन सो।
हम अभी घेर माजरा गांव में थे। ये जैसे मैंने बताया था एक यादव बाहुल गांव है। कई लोगों से बात हुई, नौजवानों से भी, बुज़ुर्गों से भी, कुछ बुज़ुर्ग महिलाओं से भी। लगभग सबका एक तरफा यही कहना है कि इस बार साइकिल पर जाने वाले हैं। सपा की जैसे मैंने कहा एक हद तक ये सेफ सीट थी, बदायूं माना जाता था कि इनकी सेफ सीट थी, लेकिन पिछली बार की हार से ज़रूर एक बड़ा झटका लगा था। कारण कई हो सकते हैं, कई लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि कुछ बेईमानी हुई थी अंदर। आज अखिलेश जी की रैली भी हुई थी जहाँ पर उन्होंने कुछ छुपे हुए तोतों की बात करी थी। खैर कारण जो भी हो, लेकिन चार तारीख को पता चल जाएगा कि फ़िलहाल यहाँ का रुझान लगभग यादव समाज में एक तरफा सपा के लिए ही लग रहा है। जुड़े रहें CCA के साथ चुनावी सफ़र में। अब बदायूं के बाद कुछ ही दिन में आपको हम खीरी ज़िले भी, खीरी सीट पर भी ले जाने वाले हैं। धन्यवाद।